हमारे पास exercise 3 भी है इसमें जो यह आयलर्ट theorem पर प्रशन है उस पर solve करना है verify आयलर्ट theorem for the function यहाँ पर आपको बोलता है आयलर्ट theorem को क्या करना आपको verify करना है तो आयलर्ट theorem होता क्या है और उससे proof कैसे करना वो हम बता चुके हैं आप जाकर देख सकते हैं लिंक आपको description में मिल जाएगा तो चलिए हम इसे solve करते हैं ठीक है तो चलते question पे यह हमारे पास question number one है और one का यह first है one का पहला है एंड इसमें दो परहसने one में तो पहला question देख लेते हैं u बराबर x square plus 2h xy plus by square है सबसे पहले आपको इसमें degree check करना पढ़ेगा degree order तो आप देखे कासे check करें जब आपको बता दो यहां पर देखे x का power कितना है 2. यहां पर देखे x और y का power मिलाके देखे और add in karies कปहर 1 य इसमें कौना हो गया 2 हो गया यहां पर y का पावर 2 मतलब सब ट्रॉम में क्या है आपको पावर बराबर है वो हमारा क्या बन जाएगा डिगरी बन जाएगा ठीक है यदि आपको यदि बट्टा में होता है इस तरीके से यदि बट्टा में होता है तो इसका पावर यदि एकस का पावर 3 है और यहां पर एकस का पावर 2 है तो ऐ पता करेंगे तो इसमें से आपको कुछ नी करना उपर वाले से नीचे वाले को माइनस कर दीजिएगा तो इसमें आपको ऐसे पता चल जागा एक्स का पावर कितना है बिल्कुल लेकिन यह आपको यह वाला जो ट्रम है इस पे पावर ऐसा नहीं कि इस पेड चार होना तो इस तरीके से भी solve कर सकते हैं मुश्किल नहीं है अब चलते है डायरेक्टली यहाँ पर according to Euler's Theorem अब मुझे Euler's Theorem का क्या कहता तो वो देख लिजे x dy बट्टा डिवाई बट्टा डिल्टा इसको परते हैं अब चलते हैं इसका मतलब क्या हुआ है यहां टो रहता है तो यू लाना है समझ में आया अब चलते है इसमें यहां पर डेलियू बट्टा डेलेक्स निकालते इसका मतलब क्या होता है डेलियू बट्टा डेलेक्स का मतलब यहां पर लिख सकते differentiation partially with respect to the with respect to the x यह काम कर सकते को दिकर नहीं यह partially लिखेंगे partially differentiation कर रहे है यह डेल यू बट्टा डेल x इसका यहाँ पर 2x हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पर देखें यह y इसमें constant है लेकिन x constant नहीं है जो भी constant वो आपको बाहर आजाएगा और x का differentiation 1 हो जाएगा यहाँ पर देखें यह पूरा constant है यह क्या है पूरा constant है तो इसका मतलब किया है आपको जीर हो जाएगा and आगे इसमें हम बात कर दूँ तो यह डेल यू बट्टा डेल वाई निकाल ले देखेंगे तो य के रिखेंगे, लेकिन आप य कर रहे तो एक्स कॉंस्टेंट यह आपका 0 बन जाएगा, यहां पर देखें आपको 2Hx बहार आ जाएगा, यह आपको 2by बन जाएगा, तो देखें इसी परकार, यह 2by हो चुका यह आपको 0 हो चुका है, एंड पूटिंग इन इक्वेशन 1, अब देखेंगे, इक्वेशन 1 में जो है न, हम डेल यू बटा डेल x, डेल यू बटा डेल y का मान क्या करतें, पूट कर देतें, यदि इक्वेशन 1 न भी माने तो दिकत नहीं है, यहां पर आप चाहें तो आप x से मल्टिपलाई करके भ बिल्कुल, यहां पर देखें, यह यह यह, मतलब इस y से आपको इसमें मल्टिपलाई है, मतलब इस मान में तो मल्टिपलाई होगा, बिल्कुल, आप देखें यह, इसको मल्टिपलाई कर दें 2 A x square, यह आपको हो जागा 2 H x y, एनड इसी परकार इसमें भी हमनें, हमने 2 यहाँ पर दो ही बचेगा, यह हमारा परसन है, यह तोटल क्या है, देख लिए हमारा कोशन इस परकार है, इसके जागा पर यू पूट कर सकते हैं, बिल्कुल यू पूट कर दिये, जो हमारा RHS था यह, तो यू, जो हमारा RHS आपको आपको आचुका, बिल्कुल आचानी सा इस परकार इसमें, कोशन नंबर इसका 1 का दूसरा भी है, जाली वो देख ले तो वो किस परकार है? देखे, हमारे पास इस परकार, U बराबर X का 1 बाई 4 है, पर बट्टाम में भी है, पर जो इस कोशन को सॉल्ब करते हैं, यू बराबर X का 1 बाई 4, Y का पावर 1 बाई 4 है इसका करनेस में ऐसे देडिशकान दाए अश् Capacs You Kapat पूट कर सकते ती भी पूट कर सकते यहां पर फिर लिम्डा वाई फिर मतलब आपको यहां पर लिम्डा आपको एक्स के जगा पर लिम्डा एक्स वाई के जगा पर लिम्डा वाई इस तरीके साप पूट करके फिर आप निकालने का दरीका तो उपर वाला उपर वाला मतलब मुझे degree मिला आउडर यह हमारा कितना होगा एक बट्टा 20 अब यहाँ पर आइलर थेहरम क्या कहता है वो आप देख सकते हैं आउडर थेहरम कहता है कि एक डिल यू बट्टा डिल एक्स यू के रिस्पेक्ट में काम करेंगे डिल यू बट्टा डिल एक्स पलस वाई डिल यू बट्टा डिल वाई बराबर इन यू इन के जगा पर हमारा एक बट्टा 20 काम करेगा वन बट्टा 20 काम करेगा ना बिलकु U by B जानते हैं न, formula V लगा दिया, B को रहने दिया, U का differentiation, B को रहने दिया, U का differentiation, U बोले तो इसका differentiation, याद रहे, यहाँ पर X के respect में कर रहे हैं, मतलब Y constant, Y constant, directly 0, minus, अब यहाँ पर हमने कहा किया, कि B को रहने दिया, U का differentiation क्या था, आप यहां पर क्या करेंगे U को रहने देंगे U का मतलब आप कन्फ्यूज मत हो जाएगा मैं इसकी बात कर रहा है यह टोटल को हमने U माना यह टोटल को भी माने होआ है यहां पर भी का डिफरेंशेशन 1 बटा 5 X का पावर मानेस 4 बटा 5 इस तरीके से होगा यह नूर्मल चीज है आपको पता होगा नहीं मालूमें तो दिक्कत हो जागा नीचे भी एस्कॉाइर होता है भी का मतलब इसका है अब इसी को जो हमने का किया सब के बटा में इसको भेज दिया बटा में भेजने से फाइदा हुआ यह 2 है ना मतलब इसकॉायर है तो इससे यह कैंसिल हो जाएगा यहां देखे यहां देखे आप यह माइनस में तो इसके बटा यहां तो कोई फ्यक्ट है नहीं परेगा मुझे लगा यहां पर कट जाएगा लेगी नहीं कटा कोई दिकन नहीं है आपको यहां पर भी tension नहीं लेना है इसमें हमने काया किया x से multiply कर दिया x से multiply का मतली समझते बिल्कुल यहां पर देखें यह minus 3 बट्टा 4 है x का power और यहां पर 1 भी आ जाएगा देखें ना minus 3 बट्टा 4 है आप फिर x से multiply कर दिया 3 बट्टा 4 ना sorry x का power है फिर पल है सुबर आप 4 में से 4 में से 3 गया तो 1 बट्टा 4 हो गया ना आप देखें इसमें भी x से multiply यहां पर 4 बट्टा 5 है तो x का power 1 बट्टा 5 इस तरीक से आप समझ गया बिल्कुल नहीं समझें तो आप थोड़ा अच्छा से solve परें समझ में आ ज लगा दिया और यह भी का square भी को रहने दिया यू का differentiation इस तरीके सा आप इसको देखें इसको देखके समझा कर यह यू भाई भी हमने लगाया एकदम आप रिलेक्स मोड में जाकर लगाई है कोई दिकत नहीं होगा आपको यहां पर देखें यहां पर यहां पर यहां पर य लो में क्यों वाई लिखा हमको य से multiply करके चाहिए नहीं भी लिखेंगे फिर य इस तरीके सा आपको क्या आजागा देख लिए आपको समझ में आता तो ऐसे माइनस तीन बट्टा चार पलस एक मतलब तीन माइनस तीरी पलचार बट्टा चार बट्टा इस तरीके से तो य इसमें अभी तक मैंने कोई छेर चार नहीं किया बस स्रिफ multiply किया एंड यह मेरा equation 2 बना नए भी मानेंगे तो दिक्कत देए लेकिन आम मानें इसली ताकि मैं आपको दिखा सकूँ यह वाला यह दोनों में हम काम करेंगे काम क्या करेंगे इंदों को एडिंग करेंगे देखें एक बट्टा चार यहां पर भी देखें एकस का पावर यहां पर एकस का पावर वाले में वन बट्टा चार कॉमन एंड एकस का पावर वन बट्टा चार कॉमन एंड एकस का पावर वन बाई फूर रहेगा पलस वाई का पावर बच जाएगा समझ में आ रहा है बि 2 जेसं दोना नीचे से कहीं इफट्ट नहीं पर्या यहां पर देखी देखे इसमें भी और इसमें भी दोनों से ृक्त पाउट पाउच प्लस य का पाउच य वर एकट य दोनों बच गया तो इशि features देखें अब देखें इसको है से इसकी कहानी खतम हो जाएगी हमारे पास किलिए लिए इतना बराबर यही आपका यू है देख लिए प्रस्न में देखेंगा तो यह आपका यू है मैंने इनके जगा पर यू लग दिया और वन बट्टा पांच बट्टा यू समझ महारा यह ह वन बट्टा ट्वनटी यू ला दिया हमारे देखेंगे ला चुके थे इतना आमको लाना था इतना को सॉल्ब करके ठीक है तो यह आपका कितना था वन का दूसरा था यह हमारे पास कोशन नमबर टू है अब देखें टू का क्या चक्कर है वो देखें इस टू थीरी फॉर फाइब सिक्स सेवन सब में एक कैटोगरी का मतलब मैं बता दो आपको एक ही परकार का एक ही परकार थोड़ा सा डिफरेंट हो सकता मुश्किल नहीं है बट सेमी होग तो आप से मुझे लगता है कि सब बंग जाएगा देखने के वशक्ता नहीं पड़ेगे फिर हम बता रें कोशन नमबर टू 2 भोलता है sin u बराबर x square मानस y square बटा x square पलस y square हमने भी बराबर मान लिया sin u क्या मान लिया sin u क्यों देखे न आप इसको डारेक्टली सॉल्व करेंगे तो थोड़ा लंबा प्रोसेस हो जाएगा बिल्कुल लंबा प्रोसेस हो जाएगा आपको साइन को तोरेंगे फिर कॉस में आएगा फिर जूबाई भी लगाईएगा तो मैंने एकदम अच्छा सा ट्रीक है यह आप इसको क्या करिए इसको भी मान लिजे ठीक है भी माना तो क्या यह भी होगया यह भी आपस में इक्वल होगया क्योंकि यह साइन भी के बराबर होगा तो यह साइन भी के बराबर है तो साइन के बराबर यह भी है तो तीनों भी आपस में यहाँ पर भी इस होमोजीनियस यह हमको कैसे पता चलिए भी होमोजीनियस फंक्शन है यह पता चलिए अब हमें देखिए x²-y² यहाँ पर देखिए दोनों का पावर से में हमने बोला उपर वाला पावर माइनस नीचे वाला पावर मतलब 2-2 0 यह असानी समझ में आ गया यदि आप चाहे तो लिम्डा एक स्पूट करके भी सॉल्ब कर सकते तो तुरा लंबा हो जाएगा हम इतना असानी से पहचान रहे तो इतना काम करने के वशक्ता क्या है डिग्री जीरू अकॉर्डिंग टू आलर्स थेओरम आप देखिए आलर्स यू है मतलब अभी जो मैंने रखा इसको भी में कनवर्ट करना पड़ेगा कैसे कनवर्ट करेंगे तो इस परकार भी बराबर साइन यू यह इसी न मान चुके है अब इसको भूल जाएए अब इसका कोई काम नहीं है एंट यहां सब डिफ्रेंसेसन करिए यहां पर से पार इन दोनों को एडिंग कर दिया कुन दोनों को यह और यह दोनों को एडिंग कर दिया मान सकते इसको वन एंड टू भी मान सकते मुश्किल नहीं है फिर वन टू को एडिंग करिए मैंने एडिंग किया एडिंग किया यहां से कॉस्यू कॉमन भी ले लिया तो एक्स डेल यहां पर 0 रख दिया, यहां पर 0 आ जाएगा, यहां पर cos u है, cos u इसके बटा में गिया, तो क्या हो जागा इसके बटा में जाएगा, तब क्या लिखेंगे, 0 लिख देगे, मतलब इतना बराबर 0, यह हमको proved करदा था, शाबीद करना था, यह दूसरा था, यह question number 3 है u बराबर 10 inverse x square plus y square बटा x plus y मैंने यहाँ पर काकिया यह 10 inverse में था ना मैंने इसको इसदर भेज दिया inverse खतम हो गया इसी चीज़ को मैं इसदर भेजेंगे तो वापस से इन भरा जागा इफ्यक्त नहीं परेगा भी मान लिया इसको हमने कामाल लिया भी आप देखे यहाँ पर भी homogeneous होगा क्यों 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 की देखे इसका power किता है क्यों इसका power 1 तो दो में से घटा दिये तो 1 हो गया डिग्री हमको असानी तो पता चलिया अब आलर्थेयूरम क्या कहता है ठीक है आप यहां पर लिख सकते B बराबर 10U आप देखे यह 10U का हमने डिफ्रेंशेशन किया तो 10 का डिफ्रेंशेशन से एक होता है वो भी स्क्वाइर में होता है फिर DLU बटा DLX एक से मल्टिप्लाई कर दिया Y में डिफ्रेंशेशन किया यहां पर Y लिख दिये आप समय को से उनमया के स्क्वाइर G लिख दिया कोई कड़ क्राइब 25 kos मतलब मतलब breaking किया व स्क्राइब 20 bus device ने बने बने गये ना कोच यू मिलतेगा अब हमको यहाँ पर साइन टू यू फर्मूलिया होता ना तो साइन यू इन टू कोच यू का फर्मूलिया तो यह हमारा कोशन नंबर थिरी था सौल्ब हो चुका है हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कोशन देखेंगे